Bangladesh में इस समय क्राइसिस चल रहा है और लोग एक दूसरे की जान के दुश्मन बने हुए हैं। चाहे मंदिर हो, घर हो, हर जगह पर तोड़फोड़ चल रही है। आखिर ऐसी क्या वजह थी कि bangladesh में ये क्राइसिस आया? तो सबसे पहले हम आपको ये जानकारी देते हैं कि क्यों शेख हसीना को bangladesh छोड़कर भारत आने पर मजबूर होना पड़ा। आपको हम बता दें कि bangladesh में reservation को लेकर पहले तो कुछ युवकों ने धरना प्रदर्शन किया, यानी कि आसान भाषा में कहूं तो जो वहां की जनरल कैटेगरी थी उनका यह कहना था कि जो अल्पसंख्यक हैं उन्हें जो reservation दिया जा रहा है उन्हें reservation नहीं मिलना चाहिए, वो reservation हटाकर सबको बराबर एक तराजू में तोलना चाहिए। लेकिन शेख हसीना ने ऐसा नहीं किया, उन्होंने, उन्होंने reservation जारी रखा और शायद शेख हसीना ने ये सोचा भी नहीं होगा कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाए। Bangladesh के प्रधानमंत्री ने इसे लाइटली ले लिया, लेकिन मामला तूल पकड़ता गया और जैसे-जैसे हालात खराब होते गए प्रधानमंत्री शेख हसीना के हाथों से ये सारा का सारा मामला फिसलता गया। ऑपोजिशन की एंट्री हुई और ऑपोजिशन शेख हसीना bangladesh के प्रधानमंत्री का इस्तीफा मांगने लगी, लेकिन शेख हसीना ने इस्तीफा नहीं दिया और हालात और भी बिगड़ते चले गए। लेकिन अब मामला कुछ अलग हो गया है और bangladesh के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इस्तीफा दे दिया है और वो इस्तीफा देने के बाद अब भारत में आ गई हैं। इस्तीफा देने के बाद जो है, हालांकि ऑफिशियल अभी तक नहीं बताई जा रही है, लेकिन ये खबर आ रही है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और भारत ने जो है वो शेख हसीना से पूरी मदद का वादा किया है। लेकिन सबसे अहम बात यहां पर यह है कि क्या reservation को लेकर जो bangladesh में हुआ वो सही था या फिर गलत था, क्योंकि वहां की जो अल्पसंख्यक जाति है उनको लेकर जो है ये reservation दिया जा रहा था। जिस प्रकार से हमारे भारत में भी reservation जो है वो दिया जाता है और उसी reservation को लेकर जो है जनरल कैटेगरी के लोग सड़कों पर उतरे, उन्होंने तोड़फोड़ की, उन्होंने आगजनी की, मंदिरों में तोड़फोड़ की गई, वहां पर जो अल्पसंख्यक लोग थे उनके घरों में घुसकर जो है उन्हें मारा पीटा गया। और अब तो हालात इस कदर वहां पर गमगीन हो चुके हैं कि लोग bangladesh छोड़कर भारत आ रहे हैं और देश के प्रधानमंत्री और भाजपा सक-, सरकार से ये निवेदन कर रहे हैं कि उनकी जान बचाई जाए, क्योंकि वो जैसे ही वहां पर bangladesh में अपना काम कारोबार कर रहे थे, अब इस प्रकार के हालात वहां पर नहीं रहे हैं कि वो वहां पर अपनी जिंदगी गुजार सकें। तो ये तमाम बातें इस समय bangladesh से सामने निकल कर आ रही हैं कि bangladesh के प्रधानमंत्री शेख हसीना इस समय भारत में आई हैं। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है? क्या ये जो वहां पर विरोध प्रदर्शन reservation को लेकर चल रहा है, ये reservation होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। आप लोग देखते रहिए नॉर्थ लाइन्स। मुझे यानी Dev Thakur को दीजिए इजाजत। धन्यवाद।